kadai paneer भारतीय खाने में बहुत ही लोकप्रिय है। paneer को शिमला मिर्च और कुछ मसालों की टेंगी gravy में डाल के पकाया जाता है। kadai paneer एक ऐसी डिश है जिसे आप अपने डिनर पार्टी के मेन्यू में भी शामिल कर सकते हैं। ये खाने में जितनी स्वादिष्ट है, बनाना भी उतना ही आसान काम है। तो चलिए बनाते हैं kadai paneer.
गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
सबसे पहले kadai paneer में डलने वाली gravy रेडी करेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पे दो बड़े प्याज, जिन्हें मैंने मोटा मोटा काट लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा, उसे भी मोटा काट लेंगे, और दो बड़े टमाटर या फिर तीन चार छोटे टमाटर लेके उन्हें भी मोटा मोटा काट लेंगे। यहाँ मैंने कुछ खड़े मसाले जैसे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच साबुत धनिया, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के और पाँच से छः काजू लिए हैं। अब एक फ्राई पैन में एक चम्मच रिफाइंड डालेंगे। इसमें जीरा, धनिया, दालचीनी डालकर दस सेकंड के लिए भूनेंगे। इसमें अदरक को डालेंगे। अब प्याज को डालेंगे। यहाँ पर आप लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। प्याज को एक मिनट तक लगातार चलाते रहना है। यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए। अब इसमें काजू भी डालकर दस सेकंड तक चलाएंगे। फिर इसमें टमाटर डाल देंगे। ध्यान रहे इसी सभी को लगातार चलाते रहना है जिससे ये सभी जले नहीं। टमाटर को गलाना नहीं है, सिर्फ पानी जलाना है इसका। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में डालकर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। अब यहाँ पे मैंने एक हरी शिमला मिर्च ली है, जिसे मैंने आधी शिमला मिर्च को एक इंच के टुकड़े में और आधी शिमला मिर्च को लंबा काट लिया है, और एक प्याज जिसे मैंने चार हिस्से काट के इसे अलग अलग कर लिया है इस तरीके से। अब इस सब्जी को हल्का सा भुनेंगे। इसके लिए फिर एक फ्राई पैन में एक छोटा चम्मच घी डालेंगे और सब्जी को इसमें डालकर चलाएंगे। इस समय गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए क्योंकि हमें इन्हें क्रंची ही कर रखना है, पकाना नहीं है। अब मैं यहाँ एक चुटकी नमक डाल रही हूँ जिससे इनका एक्स्ट्रा पानी निकल के जल जाए।
अब ये रेडी है, इन्हें भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम फ्रेश paneer लिया है। ये चार से पाँच लोगों के लिए काफ़ी होगा। अब paneer को एक इंच के साइज में काट लेंगे। देखिए, paneer को इस तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। paneer में पानी होने के कारण इसे भी फ्राई पैन में डाल के इसके पानी को जलाएंगे। paneer को हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है, जिससे ये जल्दी फ्राई हो जाए। अब ये paneer भी फ्राई हो गया है। हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमारी सारी तैयारी हो चुकी है। अब kadai paneer की सब्जी रेडी करते हैं। इसके लिए एक kadai में दो बड़े चम्मच घी डालेंगे। इसमें एक बड़ी इलायची, एक तेज पत्ता और दो साबुत लाल मिर्च को डाल के भूनेंगे। अब इसमें एक बारीक कटी प्याज डालेंगे और उसे भी हल्का सा भुनेंगे। प्याज को हमें गोल्डन होने तक भुनना है। प्याज गोल्डन हो गई है। अब इसमें एक बारीक कटे टमाटर को डालेंगे। इसे लगातार चलाते रहना है जब तक कि ये घी ना छोड़े। टमाटर ने घी छोड़ दिया है। अब इसमें हमने जो मिक्सी में प्याज, टमाटर, काजू का पेस्ट तैयार किया था, इसमें डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। इसे हमें तब तक भुनना है जब तक इसमें से घी अलग ना हो जाए और इसे चम्मच से चलाते जाएंगे जिससे ये gravy जले नहीं। देखिए, इसने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे आधी चम्मच देगी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच भर के कसूरी मेथी। इन सभी मसालों को एक मिनट तक भूनेंगे। जैसे जैसे मसाले भून रहे हैं, इनकी खुशबू आने शुरू हो गई है।
फिर इसमें आधी कटोरी फ्रेश मलाई डालेंगे। यहाँ पर मैंने फ्रेश क्रीम की जगह फ्रेश मलाई का यूज़ किया है, जो घर में आसानी से मिल जाती है। और इसे डालकर चलाएंगे। देखिए gravy का रंग बदल गया है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। हमारी gravy ने घी भी छोड़ दिया है। अब मैं यहाँ पर तीन चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डालने के बाद इस gravy को और एक मिनट तक पकाएंगे। अब इसमें एक कटोरी पानी ऐड करेंगे और इसे चलाएंगे। फिर इसे ढककर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। बीच बीच में ढक्कन को हटाकर gravy को चलाएंगे, जिससे ये जले नहीं। पाँच मिनट हो गए हैं और gravy भी रेडी है। अब इसमें paneer, शिमला मिर्च और प्याज, इन सभी को इसमें डालकर अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इस समय गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए। अब एक मिनट तक इसे चलाएंगे। एक मिनट हो गया है। ऊपर से कटा हरा धनिया इसमें डाल देंगे। रेस्टोरेंट स्टाइल kadai paneer तैयार है और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। यह देखिए इसकी टेंगी gravy, कितना अच्छा कलर और खुशबू आ रही है। आप इसे लच्छा परांठा, प्लेन परांठा, नान या फिर चपाती किसी के साथ भी खा सकते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं।